नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का SCS CLASSES में। आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अच्छे से यूपी पुलिस की तैयारी चल रही होगी। उसी तैयारी को और आगे बढ़ाते हुए लेकर के आए हिंदी स्पेशल की श्रृंखला, जिसमें आपको डेली के टू प्रैक्टिस सेट का सलूशन मिलेगा और जिसमें एमसीक्यू टाइप के अभ्यास के प्रश्नों को लिया गया है। इसलिए क्लास को पूरा देखें, कहीं से भी थोड़ा सा भी स्किप ना करें। बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका जो लक्ष्य होना चाहिए उत्तर प्रदेश कांस्टेबल अभ्यास प्रश्न हिंदी, जिसमें आपको 40 क्वेश्चंस लगभग कराए जाएंगे और आपका टारगेट यूपी पुलिस पेपर के लिए 240 प्लस मार्क्स का होना चाहिए, जिससे आपकी एक सीट पक्की कन्फर्म हो सके और आप अपना सिलेक्शन लेकर के अपना नाम रोशन करें और अपने परिवार का नाम रोशन करें। बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। पहला प्रश्न अपना आ चुका है। पहला प्रश्न अपना है कि बहुत दिनों बाद दिखना, क्या चीज़? बहुत दिनों बाद दिखना अर्थ के लिए मुहावरा होगा। तब इसका मुहावरा क्या होगा? कोसों दूर होना, गुदड़ी का लाल होना, या ईद का चांद होना, या अब तप होना। तब आपने इस प्रश्न का सही जवाब दिया होगा ऑप्शन सी। इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी, ईद का चांद होना। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न अपना है कि नेक्स्ट प्रश्न है कि अपना धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, लोकोक्ति का अर्थ है। तब इसका अर्थ क्या होगा? गधा बनना, हेर हेरा फेरी करना, घर पर ना होना, या कहीं और ठिकाना ना होना। तब इस प्रश्न का सही जवाब होगा कहीं और ठिकाना ना होना। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। आपने इसका क्या जवाब दिया कमेंट बॉक्स में बताएं। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य छांटिए। कृष्णा जी के अनेकों नाम हैं। पुस्तक बहुत ही उपयोगी होती है। शोभना बहुत मधुर गाती है। मैं अभ्यास कर रहा हूँ। तब इसका सही जवाब क्या होगा? कृष्णा जी के अनेकों नाम हैं। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि सद्भावना शब्द में समास है, क्या यह अव्ययी भाव समास है या तत्पुरुष समास है या कर्मधारय समास है या द्विगु समास है? तब इस प्रश्न का सही जवाब होगा, इसमें कौन सा समास होगा? इसमें समास जो होगा कर्मधारय समास होगा। यहाँ पर सेलेक्टेड प्रश्नों को लिया गया है, इसलिए क्लास को पूरा देखें, कहीं से भी थोड़ा सा भी स्किप ना करें, क्योंकि आपको एक सीट पक्की कंफर्म लेनी है और अपना नाम रोशन करना है। पढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मुदित मनोहर मानस देखा, पंक्ति में क्या बताना आपको? अलंकार बताना। तब इसमें कौन सा अलंकार होगा? क्या यमक अलंकार होगा या अनुप्रास होगा या उपमा अलंकार होगा या रूपक होगा? तब इसमें जो अलंकार होगा वह अनुप्रास अलंकार होगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि वीर रस का स्थायी भाव होता है। आपको बताना कि वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? क्या रति होता है, शोक होता है, क्रोध होता है या उत्साह होता है? तब जो वीर रस का स्थायी भाव जो होता है वह क्या होता है? उत्साह, जिसे कहते हैं वीर उत्साह। ऑप्शन डी इसलिए इसका सही आंसर होगा। साथियों, आपको क्लास कैसी लग रही कमेंट बॉक्स में बताएं, और आपका कोई सजेशन या फीडबैक हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। और आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है, दामिनी दमक रही घन माही, खल के प्रति जथा थिर नाही। इन पंक्तियों में कौन सा छंद? आपको बताना है कि इन पंक्तियों में कौन सा छंद है। तब इनमें कौन सा छंद होगा? सवैया होगा, दोहा होगा, चौपाई होगा या सोरठा होगा? तब कौन सा छंद होगा इसमें? तब इसका जो सही जवाब होगा चौपाई, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न अपना है कि अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भाववाच्य क्या चीज़, भाववाच्य का उदाहरण कौन सा है? क्या बताना है? भाववाच्य का उदाहरण कौन सा है? तब इसमें भाववाच्य का उदाहरण क्या होगा? अब चला जाए, रवि आम चूसता है, मोहिनी पत्र लिखती है, शीला से खाना, शीला से खाया नहीं जाता है। तब इसका सही जवाब क्या होगा? शीला से खाना, शीला से खाया नहीं जाता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है, नेताजी ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इस वाक्य में कौन सा चिन्ह लगा है? आपको बताना है इस वाक्य में कौन सा चिन्ह लगा है। तब इस वाक्य में कौन सा चिन्ह लगा है? इस वाक्य में लगा है अल्प विराम चिन्ह। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। साथियों, आपने वीडियो को लाइक ना किया हो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिल सके। वह काम नहीं करता वाक्य में अव्यय पद है है, तब क्या है? तब इसका सही जवाब होगा नहीं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से शब्द में ऋण की मात्रा उपयोग हुआ है? क्या चीज़? ऋण की मात्रा का उपयोग हुआ है। तब इसका सही जवाब होगा वृष्टि। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है, जो सा का उच्चारण क्या है? क्या है? सा का उच्चारण क्या है? क्या यह कंठ है, तालु है, दंत या मूर्धा है? तब सा का उच्चारण क्या होगा? तब सा का उच्चारण होगा तालु। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि कौन से शब्द में रा व्यंजन नहीं है? क्या चीज़? रा व्यंजन नहीं है। क्या मात्र में नहीं है, मूर्धा में नहीं है, क्रम में नहीं है, मातृभूमि में नहीं है? तब इसका सही जवाब होगा मातृभूमि में रा व्यंजन नहीं है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि संज्ञा का भेद नहीं होता है। आपको बताना है कि संज्ञा का क्या भेद नहीं होता है। तब संज्ञा क्या भेद नहीं होता है? संज्ञा का भेद नहीं होता है निजवाचक, और बका व्यक्तिवाचक भी होता है, जातिवाचक भी होता है, भाववाचक भी होता है, लेकिन निजवाचक नहीं होता है। इसलिए ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? क्या बताना है कौन सा शब्द पुल्लिंग है? क्या वचन है, हानि है, प्यास या बचत है? तो कौन सा होगा? तब इसका सही जवाब होगा वचन। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि सदा ही बहुवचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द है। सदा ही बहुवचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द, अर्थात एक शब्द ऐसा है जो सदा ही बहुवचन में प्रयुक्त होता है, वह कौन सा होगा? घर, प्रत्येक, दर्शन या मुनि? तब इसका सही जवाब होगा दर्शन। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि हरि मोहन अपनी बहन को पुस्तक देता है। क्या चीज़? हरि मोहन अपनी बहन को पुस्तक देता है। वाक्य में रेखांकित पद में कारक है। क्या बताना? कारक बताना। क्या कर्म कारक है इसमें, या संप्रदान कारक है, या संबंध कारक है, या अधिकरण कारक है? तब इसका सही जवाब क्या होगा? तब इसका सही जवाब होगा संप्रदान।
कौन सा कारक? संप्रदान कारक, क्योंकि वो एक दूसरे से आदान प्रदान कर रहे हैं। किसका? पुस्तक का, क्योंकि हरि जो है अपनी बहन को पुस्तक दे रहा है, इसलिए कौन सा कारक होगा इसमें? तब कारक होगा संप्रदान कारक, इसलिए इसका ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि क्या आप घर भी जाएंगे, वाक्य में रेखांकित पद है। क्या यह संज्ञा है, विशेषण है, सर्वनाम है या क्रिया है? तब आपने इस पर इसका सही जवाब होगा सर्वनाम, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि वह बहुत धार्मिक व्यक्ति है। क्या चीज़? वह बहुत धार्मिक व्यक्ति है, वाक्य में रेखांकित पद है, तब क्या है? संज्ञा है, सर्वनाम, क्रिया है, विशेषण है। तब इस पर इसका सही जवाब होगा, तब इसमें क्या होगा? इसमें होगा विशेषण, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द छांटिए। क्या कपूर तद्भव है या पक्ष तद्भव है या पक्ष तद्भव है या मयूर तद्भव या मानसिक तद्भव है? तब इसका सही जवाब होगा कपूर एक ऐसा शब्द है जो कि इन विकल्पों में तद्भव शब्द है, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। साथियों, आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कर दे, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिल सके। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि सब कुछ जानने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द है, बहुग, सर्वज्ञ, अत्यग या अज्ञ। तब इसका सही जवाब होगा जो सब कुछ जानता है उसके लिए क्या कहेंगे? उसके लिए कहेंगे सर्वज्ञ, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि उत्थान शब्द का विलोम होता है। क्या उत्थान का पतन होता या उड़ान होगा या अर्धो होगा या ध्रुव होगा? तब इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए पतन होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि देवता शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आपको बताना कि ऐसा कौन सा विकल्प है जिसमें देवता का वह पर्यायवाची नहीं है और बकाया तीन देवता के पर्यायवाची हैं। तब इसका सही जवाब होगा देव। देव जो है देवता का पर्यायवाची नहीं है और सुर, अमर और सुधारक ये तीनों किसके पर्यायवाची हैं?
तब ये किसके हैं? ये जो है देवता के हैं, लेकिन जो देव है वह पर्यायवाची शब्द देवता का नहीं है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि सही अर्थ वाला शब्द युग्म नहीं है। क्या चीज़? सही अर्थ वाला शब्द युग्म नहीं है। तब कौन सा है जो नहीं है ठीक? तब इसका सही जवाब होगा अली अली मोर सखी, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि पत्र शब्द का अर्थ नहीं होता है। पत्ता, पंख या चिट्ठी या लेख, तब क्या नहीं होता है? तब इसका सही जवाब होगा पत्र का लेख नहीं होता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है सदैव शब्द में संधि है। तब सदैव शब्द में कौन सी संधि है? तब इसका सही जवाब होगा वृद्धि संधि। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक शब्द में उपसर्ग है। क्या बताना है? प्रत्येक शब्द में उपसर्ग बताना कौन सा उपसर्ग है। तब प्रत्येक में कौन सा उपसर्ग होगा? तब इसमें जो होगा कौन सा होगा? प्रति, इसलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि वैज्ञानिक शब्द में प्रत्यय लगा है। क्या चीज़? वैज्ञानिक शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा है? तब इसमें कौन सा प्रत्यय लगा है? का लगा हुआ है या एक लगा हुआ है या एक लगा हुआ है या आई लगा हुआ है? तब इसमें कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? तब इसमें जो लगा है वो प्रत्यय लगा हुआ है वह है एक। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि ज्ञान, अगला प्रश्न है कि अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? अज्ञेय जी की ऐसी कौन सी कृति है जिसके लिए उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? भाई क्या भगंदूत है, इत्तेलम है या हरी घास पर क्षण भर या कितनी नाव में कितनी बार? तब इसका सही जवाब होगा कितनी नावों में कितनी बार। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि उर्सी के रचनाकार हैं। क्या बताना है? उर्सी के रचनाकार कौन हैं? क्या जयशंकर प्रसाद जी हैं या रामधारी सिंह दिनकर या मैथिली शरण गुप्त या महादेवी वर्मा हैं? तब उर्सी के रचनाकार कौन हो, कौन होंगे? तो इसका सही जवाब होगा रामधारी सिंह दिनकर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न अपना है कि गोदान किसकी रचना है? क्या प्रेमचंद्र जी की है या जैनेन्द्र की है या अज्ञेय की या नागार्जुन की है? तब इसका सही जवाब होगा जो गोदान है वह किसकी कृति है अर्थात रचना है वह है मुंशी प्रेमचंद्र जी की है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको यहाँ पर दो प्रैक्टिस सेट डेली मिलेंगे, जिससे हम अभ्यास करेंगे हिंदी का। और आप इसलिए चैनल से आप ना जुड़े हुए हो तो चैनल से जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर यूपी पुलिस एग्ज़ाम को नज़दीक देखते हुए एमसीक्यू टाइप की श्रृंखला लेकर के आए हैं, जिसके माध्यम से हम यहाँ पर हिंदी की प्रैक्टिस करेंगे। और और भी क्लासें यहाँ पर चल रही हैं प्रैक्टिस सेट के माध्यम से, जीएस की क्लासेस हैं। अगर आपने वो नहीं देखी हैं, वो भी महत्वपूर्ण क्लासें हैं, आप उन्हें भी देख लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसलिए चैनल विजिट करके उन क्लासों को भी देख लें। बढ़ते प्रश्न की तरफ। महादेवी वर्मा का ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला? अर्थात जो महादेवी वर्मा जी थी उनकी ऐसी कौन सी कृति थी जिस पर उनके लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया उनके लिए? क्या ये दीपशिखा थी या नीरजा थी या यामा थी या श्रृंखला की कड़ियाँ थी? तब इसका सही जवाब होगा वह कौन सी थी कृति थी उनकी महादेवी वर्मा जी की, वह कृति थी यामा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि नाक काटना मुहावरे का अर्थ है। किसका अर्थ? नाक काटने का मुहावरे का अर्थ क्या होगा? क्या खून बहना, बदनाम करना या नुकसान होना या इज्जत करना? तब इसका सही जवाब क्या होगा? तब इसका सही जवाब होगा बदनाम करना। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। आपने इसका क्या जवाब दिया कमेंट करें। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि काला अक्षर क्या चीज़? काला अक्षर, काला अक्षर भैंस बराबर लोकोक्ति का सही अर्थ है। पढ़ा लिखा ना होना, पढ़ा लिखा होना, विद्वान होना या मूर्ख होना। अब तब इसका सही जवाब क्या होगा? पढ़ा लिखा ना होना ये नहीं हो सकता, विद्वान होना ये तो हो ही नहीं सकता, मूर्ख होना ये नहीं हो सकता। तब इसका क्या होगा? काला अक्षर भैंस बराबर पढ़ा लिखा ना होना। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि अद्भुत रस का स्थायी भाव है। किसका? अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या होता है? किसका बताना? अद्भुत का स्थायी भाव बताना है। क्या इसका क्रोध होता है या उत्साह होता है या विस्मय होता है? ऑप्शन सी ही इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि इसका जो स्थायी भाव होता है अद्भुत का, वह विस्मय होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि सोरठा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोरठा में क्या दस मात्राएं होती है या ग्यारह मात्राएं होती है या बारह मात्राएं होती या तेरह मात्राएं होती? साथियों, इसका जवाब कमेंट करें कि सोरठा में कितनी मात्राएं होती हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, सोरठा में ग्यारह मात्राएं होती हैं। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न अपना है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्दालंकार नहीं है? क्या अनुप्रास अलंकार है या या यमक है या श्लेष है या रूपक है? तब इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, रूपक अलंकार होगा। किसमें शब्दालंकार नहीं होगा, रूपक अलंकार। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है कि निम्न में से दंत ध्वनि है, कौन सी ध्वनि? दंत ध्वनि है। तो इसमें दंत ध्वनि कौन सी होगी? क्या खा होगी या चा होगी या ला होगी या फा होगी? तब इसमें कौन सी ध्वनि होगी? तब आपने इस प्रश्न का सही जवाब दिया होगा ऑप्शन सी, ला होगी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि <coughs> सॉरी साथियों, अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा वर्ण अघोष है? क्या चा है या जा है या झा होगा घोष या अड़ा होगा? तब इस प्रश्न का सही जवाब होगा चा ऐसा शब्द है जो कि अघोष है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। इस क्लास का लास्ट और अंतिम प्रश्न, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? कौन सा शब्द बताना है कि जो स्त्रीलिंग है? क्या सौभाग्य स्त्रीलिंग है या सुंदरता स्त्रीलिंग है या काव्य या चंद्र स्त्रीलिंग है? तब इस प्रश्न का सही जवाब होगा सुंदरता। सुंदरता एक ऐसा शब्द है जो कि स्त्रीलिंग है। साथ ही आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करें और आपका कोई सजेशन या फीडबैक हो कमेंट करें। इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।